स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सब? I hope आप सब अच्छे होंगे और खूब मन लगा के पढ़ाई कर रहे होंगे। सो, इससे पहले की वीडियो में हमने पढ़ा था fungi के जनरल कैरेक्टर्स के बारे में और आज हम पढ़ने जा रहे हैं Mode of nutrition. ठीक है, fungi का जो Mode of nutrition है उसके बेसिस पे हम उसको कितनी कैटेगरीज में डिवाइड करते हैं, आज हम उसके बारे में पढ़ेंगे। I hope आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर अच्छी लगी तो लाइक करना और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना, कमेंट करना अगर आप कोई पर्टिकुलर टॉपिक पे वीडियो चाहते हैं तो मैं डेफिनेटली कोशिश करूँगी। ठीक है, और आगे बढ़ते हैं इस वीडियो की तरफ। देखो, हमने पढ़ा था पिछली वीडियो में, अगर जिसने पिछली वीडियो नहीं पढ़ी है वो जाके पहले ये वाली वीडियो पढ़ने से पहले पहले वाली वीडियो में जाके आएँ, उसको देखें। उसमें मैंने पूरे जनरल कैरेक्टर्स के बारे में बताया हुआ है और अच्छे से नोट्स भी उसमें आपको मिल जाएंगे। ठीक है, उसके बाद इस वीडियो पे आएँ तो आपको ये टॉपिक समझ में आएगा। ठीक है, तो इससे पहले वाली वीडियो में हमने पढ़ा था कि जो fungi होती है वो क्या होती है, heterotrophic होती है। क्या होती है fungi? heterotrophic होती है। That means वो क्या होती है, अपना खाना खुद प्रिपेयर नहीं करती है, वो एब्जॉर्ब करती है अपना खाना, अपने न्यूट्रिएंट को क्या करती है, absorption के थ्रू लेती हैं। ठीक है, that is they do not manufacture their own food material. इसीलिए उनको क्या किया गया है, फॉलोइंग कैटेगरीज में डिवाइड किया गया है on the basis of their mode of nutrition. उनका जो Mode of nutrition है उसके बेसिस पे उनको क्या किया गया है, डिवाइड किया गया है। ठीक है, पहला जो है पैरासाइट्स, पहला जो Mode of nutrition के बेसिस पे उनको जो डिवाइड किया है, जो पहली कैटेगरी है उसको बोलते हैं parasites. Those fungi which obtain the nutrition from other living plant and animals are known as parasites. वो fungi जो अपना मटीरियल, अपना absorption, अपना न्यूट्रिएंट कहाँ से ले रही है, लिविंग प्लांट और एनिमल्स के थ्रू ले रही है, उनको हम बोलते हैं parasites. Some of these fungi can live only on live protoplasm and they do not and are and they are known as obligate parasites. Parasitic fungi हमें पता चल गया वो fungi है जो किसी लिविंग प्लांट और एनिमल के अंदर क्या कर रही है, रह के अपना nutrition उनमें से ले रही है। अब उन पैरासिटिक फंगस में से कुछ फंगस ऐसी होती हैं जो सिर्फ लाइव प्रोटोप्लाज्म पे ही जिंदा रह सकती हैं। ठीक है, उनको क्या चाहिए, प्लांट और एनिमल का लिविंग प्रोटोप्लाज्म ही चाहिए, तो उन्हें हम बोलते हैं, उन उस पर्टिकुलर फंगस को हम बोलते हैं obligate parasite, यानी कि ट्रू पैरासाइट्स। वो क्या है, ट्रू पैरासाइट्स हैं कि वो उन्हें अपनी लाइफ साइकिल कंप्लीट करने के लिए कोई लाइव प्रोटोप्लाज्म ही चाहिए। उसका एग्जाम्पल हो गया पक्शीनिया। ठीक है, पैरासिटिक फंगस में से ही कुछ फंगस ऐसी होती हैं जो टाइम आने पे क्या होती है, डेड ऑर्गेनिक मैटर पे भी ग्रो कर सकती है। यानी कि अगर उन्हें लिविंग होस्ट नहीं मिला है, in the absence of living host, वो क्या करती हैं, किसी डेड ऑर्गेनिक मैटर पे क्या करती है, ग्रो करती है, उनको हम बोलते हैं facultative saprophytes. यानी कि अगर उन्हें लिविंग होस्ट मिल रहा है तो वो लिविंग होस्ट पे ग्रो करेंगी, अगर उन्हें लिविंग होस्ट नहीं मिल रहा है, in the absence of living host, वो अपनी लाइफ साइकिल को कंप्लीट करने के लिए, खुद को बचाने के लिए क्या करती है, डेड ऑर्गेनिक मैटर पे भी ग्रो कर सकती हैं, उनको हम बोलते हैं facultative saprophytes. ठीक है, नेक्स्ट कैटेगरी जो है वो है saprophytes की। Saprophytes वो fungi है, these fungi obtain their nutrition from the dead decaying organic matter. ये fungi क्या करती है, अपना nutrition कहाँ से एब्जॉर्ब करती है, डेड डिकेइंग ऑर्गेनिक मैटर से अपना न्यूट्रिएंट क्या करती है, एब्जॉर्ब करती है। अब जैसे हमने पैरासिटिक fungi में पढ़ा था obligate parasite और facultative saprophytes, वैसे ही हम यहाँ भी पढ़ेंगे obligate saprophytes और facultative parasites. जो सेप्रोफिटिक fungi है उनमें क्या होती है, कुछ फंगस ऐसी होती हैं जो सिर्फ डेड और डिकेइंग पे ही ग्रो करेगी, जो लिविंग प्रोटोप्लाज्म में ग्रो नहीं कर सकती है, उनको हम बोलेंगे obligate saprophytes, यानी कि ट्रू saprophyte, जैसे कि म्यूकर। ठीक है, कुछ fungi ऐसी होती हैं कि उनको अगर dead and decaying matter, organic matter अगर मिल रहा है तो वो वहाँ पे ग्रो करेंगी, अगर dead and decaying organic matter उन्हें नहीं मिल रहा है तो उनके पास ये कैपेसिटी होती है कि वो living organism को भी क्या कर सके, इन्फेक्ट कर सके, तो उन्हें हम बोलते हैं facultative parasites. दो सेप्रोफिटिक fungi एग्जाम्पल हो गए फ्यूजेरियम और Pythium, which have the capacity to infect living organism, जिनके पास कैपेसिटी है कि वो living organism को क्या कर सके, इन्फेक्ट कर सके, उनको हम बोलते हैं facultative parasites. ठीक हो गया। और जो थर्ड कैटेगरी है fungi की वो है सिम्बायोंट। सिम्बायोंट कौन से फंगस होती है, some fungi grow on other living organisms and both are mutually benefited. कुछ fungi क्या होती है, जो क्या होती है, living organism के साथ रहती है। Some fungi grow on other living organism, जो किसी living organism के ऊपर ग्रो करेगी और both are mutually benefited, fungi को भी बेनिफिट मिलेगा और जिसके ऊपर वो रह रही है उसको भी क्या मिलेगा, बेनिफिट मिलेगा, उसको हम बोलते हैं सिम्बायोंट। ठीक है, उसको हम क्या बोलते हैं, symbiont. Such an association is known as symbiosis, और इस association को हम क्या बोलते हैं, Symbiosis. बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको आप लोग याद रखिएगा और नोट कर लीजिएगा। इस association जब fungi किसी living organism पे रहती है और दोनों म्यूचुअली क्या होता है, बेनिफिटेड होते हैं, उसको हम, उस केस को हम बोलते हैं Symbiosis, और उन दोनों ऑर्गेनिज्म को हम बोलेंगे सिम्बायोंट। इसका एग्जाम्पल क्या हो गया, लाइकन और mycorrhiza. लाइकन और mycorrhiza क्या हो गया, इसके कॉमन एग्जाम्पल हो गए। lichens हमने देखा जिसमें फंगस और एल्गी का association होता है, ठीक है, उसको हम बोलते हैं lichens. और mycorrhiza जिसमें हायर प्लांट्स और फंगस का association होता है उसको हम बोलते हैं mycorrhiza. अगर आप लोग चाहते हैं कि मैं लाइकन और mycorrhiza पे भी एक पर्टिकुलर वीडियो बनाऊं तो आप लोग मुझे नीचे कमेंट करिएगा। I will definitely make a particular video on lichen and mycorrhiza. ये भी बहुत नाम इतने छोटे से हैं दिखने में, लेकिन ये बहुत, अगर हम इनको एक्सप्लेन करेंगे, अगर हम पर्टिकुलर इसमें पढ़ेंगे तो ये बहुत ब्रॉड टर्म है, बहुत ब्रॉड क्या है, बहुत ब्रॉड टॉपिक है, ठीक। नेक्स्ट जो हमारा टॉपिक है बच्चों, सो, जो नेक्स्ट टॉपिक है वो थोड़ा, अगर मैं इसी वीडियो में लूँगी तो वो थोड़ा बड़ा हो जाएगा। रिप्रोडक्शन जो टॉपिक है हमारा, ठीक है, वो हम नेक्स्ट वीडियो में पढ़ेंगे। इस रिप्रोडक्शन टॉपिक को हम नेक्स्ट वीडियो में पढ़ेंगे। अगर मैं इसी वीडियो में लूँगी तो ये थोड़ा वीडियो बहुत लंबी हो जाएगी, ठीक है। तो नेक्स्ट वीडियो का आप लोग वेट करिए। अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कीजिए, ठीक है, कमेंट कीजिए, शेयर कीजिए अपने फ्रेंड्स के साथ। और कोई पर्टिकुलर टॉपिक पे अगर आप लोग वीडियो चाहते हैं तो डेफिनेटली मुझे नीचे कमेंट कीजिए। Okay, bye bye, take care.